तो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको बहुत ही अच्छी बात बताने वाला हूँ जी। इस वीडियो को कम्प्लीटली आप देखिएगा, थोड़ा भी स्किप मत कीजिएगा। इस वीडियो के देखने के बाद मैं आपको हंड्रेड परसेंट का वादा देता हूँ, आप आज से अच्छी पढ़ाई करना स्टार्ट कर देंगे। सबसे पहले देखिए आपका टारगेट क्या होना चाहिए। सबसे पहले इंसान को एक टारगेट बनाना पड़ता है। बोर्ड एग्जाम 2024 में अगर आप देने वाले हैं, इस वीडियो को कम्प्लीटली देखिएगा, इस वीडियो को थोड़ा भी स्किप मत कीजिएगा। आपको नवंबर, दिसंबर, जनवरी ये तीन महीना आपके पास बचा है बोर्ड एग्जाम की तैयारी करने के लिए। मैं आपको बताऊंगा तैयारी आपको करनी कैसे है, एकदम अच्छे तरीके से बताऊंगा जो कि आपको पसंद आएगा। तैयारी आपको कैसे करनी है, नवंबर, दिसंबर, जनवरी ये तीन महीने केवल आपके पास है। और मैं आपको बताऊं फरवरी के बीच में यानी पंद्रह, सोलह या दस, बारह से आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाएगा, ठीक। उसके बाद देखिए नवंबर से पढ़कर पंचानवे परसेंट कैसे लाएं। हंड्रेड परसेंट मैं बोल रहा हूँ आपका पंचानवे परसेंट आ सकता है। जो मैं ट्रिक बताऊँगा केवल आप उस ट्रिक का फॉलो करेंगे तो। सबसे पहले देखिए पढ़ने से डर लगता है, कड़वी सच्चाई मैं आपको बता रहा हूँ, पढ़ने से डर लगता है, पढ़ने का मन नहीं करता, ये सबको है, सबको बीमारी है इन दोनों का, यानी सबको पढ़ने से डर लगता है और पढ़ने का मन नहीं करता है। लेकिन मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे कि आपको पढ़ने का भी मन करे। तो देखिए क्या करें हम लोग। सबसे पहले देखिए यहाँ पे देखिए मैं क्या लिखा हूँ, तीन महीना पढ़ाई कैसे करें। बहुत ही महत्वपूर्ण बात, तीन महीना आपको पढ़ाई करने कैसे करना है। मैं सबसे पहले बता दूं आपको स्मार्ट वर्क से काम करना है, अपने मन से कुछ भी नहीं करना है, आपको स्मार्ट वर्क से काम करना है। यहाँ पे है सेट योर गोल, आपका एक गोल होना चाहिए कि आपको कितना परसेंटेज लाना है, उस हिसाब से आपको पढ़ाई करना होगा। मान लीजिए आपको सत्तर परसेंट लाना है तो सत्तर परसेंट के हिसाब से पढ़ाई करना होगा, अस्सी परसेंट लाना है तो अस्सी परसेंट के हिसाब से पढ़ाई करना होगा, नब्बे परसेंट लाना है तो नब्बे परसेंट के हिसाब से पढ़ाई करना होगा। आपको अपना एक गोल आप लोग टारगेट कर लीजिए, आपको अपना एक गोल आप लोग सेट कर लीजिए कि मेरे को इतना परसेंट लाना है बोर्ड एग्जाम में, इससे कम नहीं होना चाहिए, ठीक। उसके बाद दूसरा नंबर देखिए, दूसरा नंबर क्या कहता है आपका बेस्ट टाइम टेबल। एक आप लोग टाइम टेबल बनाइए जो कि एकदम हंड्रेड परसेंट उसको फॉलो आप लोग कर सके। ऐसा टाइम टेबल मत बनाइए जिसे फॉलो ही ना कर सके। टाइम टेबल एक ऐसा बनाइएगा जिसे आप हर दिन फॉलो कर सके। कैसा टाइम टेबल होना चाहिए आपको, मैं आपको बताता हूँ कैसा होना चाहिए। सबसे पहले देखिए आप एक ऐसा टाइम टेबल बनाओ जो आप फॉलो कर सकें। आपको मैं 24 घंटे दिन के होते हैं, कम से कम मैं आपको बता रहा हूँ जो भी आपका कमज़ोर सब्जेक्ट है उस पर कम से कम डेढ़ घंटे आप लोग टाइम दीजिए, ठीक। डेढ़ घंटे आप लोग टाइम दीजिए कमज़ोर सब्जेक्ट पे। डेढ़ घंटे अगर आप टाइम देंगे तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ वो सब्जेक्ट में आपका बहुत ही अच्छा स्कोर हो पाएगा। और जो आपका थोड़ा अच्छा सब्जेक्ट है, मान लीजिए कि हिंदी है, हिंदी बहुत बच्चों का कमज़ोर होता है, मेरे को लग रहा है कि नब्बे परसेंट का तो हिंदी अच्छा होता है। हिंदी में कम से कम ऐसा मैं आपको लास्ट में ये बताऊंगा, ठीक।
जो बताऊंगा लास्ट में बहुत ही बढ़िया बताऊंगा, उसका फॉलो करके आप बहुत अच्छा अंक अंक प्राप्त कर सकते हैं बोर्ड एग्जाम में। उसके बाद देखिए सबसे पहला नंबर है क्वेश्चन बैंक की फुल तैयारी, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पहला नंबर क्या लिखा हूँ, क्वेश्चन बैंक की फुल तैयारी। एक मंथ कम से कम आप क्वेश्चन बैंक पढ़ लीजिए, यानी कि आप कोई भी सीरीज से पढ़ाई कर सकते हैं। मान लीजिए काका की सीरीज ले लिए आप लोग, विद्या के लिए मैं, मैं, मैं आपको बता रहा हूँ काका की सीरीज सबसे अच्छी है। आप लोग काका की सीरीज ले लिया, विद्या के भी बहुत अच्छी सीरीज है। इन दोनों में से कोई आप एक परचेस कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, दोनों अच्छी सीरीज हैं। क्वेश्चन बैंक की फुल तैयारी आप लोग कर लीजिए एक मंथ। उसके बाद दूसरा नंबर क्या है, वीक सब्जेक्ट पर ज़्यादा फोकस करो। Very very important topic, very very important topic है, वीक सब्जेक्ट पर ज़्यादा फोकस करो। इस पर आप लोग अधिक से अधिक फोकस करिए जो आपका वीक सब्जेक्ट है। उसके बाद देखिए तीसरा नंबर, तीसरा नंबर आपका क्या कहता है, कॉपी पर लिखने का प्रैक्टिस करो, बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए मान लीजिए कि आपने आचार्य रामचंद्र जी का क्या पढ़ लिया, जीवन परिचय पढ़ लिया, उनका आप लोग जीवन परिचय अपने मन से लिखो, केवल याद मत करो, उनका जीवन परिचय अपने मन से लिखो तो तब तो आपका प्रैक्टिस होगा। इसलिए आप लोग कोई भी चीज़ है आप ना अपने मन से लिखना है आपको। चौथा नंबर है डेली टारगेट बनाओ। आपको डेली टारगेट बनाना है, क्या टारगेट बनाना मैं आपको बताता हूँ। मान लीजिए कि आपने फिजिक्स में पाँच चैप्टर, छः चैप्टर, सात चैप्टर पढ़े हैं, तो आपको ये टारगेट बनाना है कि मुझे आज एक घंटे में पूरे फिजिक्स का रिवीजन करना है, आज मुझे पूरे केमिस्ट्री का रिवीजन करना है, आज मुझे बायोलॉजी का रिवीजन करना है, आज मुझे ये मैथ्स का फॉर्मूला पूरा एक वन से लेकर के फाइव चैप्टर के बीच में जितना फॉर्मूला है उस फॉर्मूले को हमें याद करना है। ऐसे आप टारगेट बनाइए, इसे कहते हैं टारगेट, ठीक। उसके बाद देखिए पांचवा नंबर, पांचवा नंबर पढ़ने वाला दोस्त बनाओ। यानी कि मैं आपको बताता हूँ पढ़ने वाला दोस्त कैसे बनाओ। मान लीजिए आपके क्लास में कोई पढ़ने वाला लड़का है, उसे वो तो आपका दोस्त बनना पसंद नहीं करेगा, ये तो कड़वी सच्चाई है, वो आपका दोस्त बनना पसंद नहीं करेगा। अगर आपका दोस्त बन जाए तो वो ठीक बात है, बन जाता है तो ठीक है, अगर नहीं बनता है तो कैसे आप लोग उसे दोस्त बनाएंगे। मान लीजिए उसके पास जाइए, किताब अपना लेकर जाइए, उसे पूछे कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो वो अपना जो भी तैयारी किए किया रहेगा उसका अप, अपने बारे में बताएगा, मैं ये तैयारी ये वाला तैयार कर लिया हूँ, ये वाला तैयार कर लिया हूँ, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये बोर्ड एग्जाम में आने वाला है, इसलिए आप पढ़ने वाला दोस्त बनाओ। उसके बाद छठवां नंबर टॉपिक क्या कहता है, प्रश्न को समझकर खुद के खुद से बिना देखे लिखने की कोशिश करो। मैंने आपसे ऊपर क्या बताया, यहाँ पे मैंने आपको बताया कॉपी पर लिखने का प्रैक्टिस करो और खुद से खुद से देख करो, यानी कि कुछ भी में से देखना नहीं, अपने मन से जो याद किए उसे लिखना है आपको। उसके बाद देखो इम्पोर्टेंट पॉइंट, ये जो है बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। सभी सभी चैप्टर का फॉर्मूला याद करो, बहुत ही महत्वपूर्ण है, फॉर्मूले के बिना कुछ नहीं हो पाएगा, इसलिए आप लोग सभी चैप्टर का क्या कर लो, फॉर्मूला याद कर लो।
उसके बाद रिवीजन डेली करो। रिवीजन बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपने मान लिया कि फिजिक्स का, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, इन तीनों मैंने पूरा विज्ञान आप लोग पढ़ लिया, मान लीजिए सपोज that आपने पूरा पढ़ लिया है। आप लोग अगर पूरा पढ़ लिए हैं तो पूरे का प्रैक्टिस आप लोग कैसे करेंगे? मान लीजिए पूरा पढ़ लिए तो कैसे करेंगे? आप लोग टारगेट बनाइए कि मुझे एक घंटा में आज पूरा फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो का रिवीजन करना है, तो एक घंटे में करना है। उसके बाद टारगेट बनाइए कि आज मैथ्स का मुझे ये मान लीजिए कि वन से पाँच चैप्टर तक आपको फॉर्मूला याद करना है तो फॉर्मूला आज याद हो जाएगा। उसके बाद आप लोग टारगेट में मान सामाजिक विज्ञान में मुझे पाँच चैप्टर का रिवीजन करना है तो पाँच चैप्टर का रिवीजन एक घंटे में पाँच चैप्टर का रिवीजन कर लीजिए। ऐसे आप लोग टारगेट बनाइए, बोर्ड एग्जाम में फोड़ना है तो आपको। और सबसे पहले देखिए, मैं आपको बताने वाला था अपना टाइम टेबल कैसे बनाएं। बहुत ही महत्वपूर्ण बात, बच्चे जानते हो क्या करते हैं, यही कड़वी सच्चाई है, बच्चे यही करते हैं। मान लीजिए कि टाइम टेबल बना रहे हैं आज, टाइम टेबल में कम से कम बता रहा हूँ उस प-, दस घंटे बारह घंटे में पढ़ाई का बना देते हैं कि मेरे को इतना करना है इतना करना है, एक दिन करेंगे दूसरे दिन कुछ नहीं, कुछ नहीं होगा, दूसरे दिन दूसरे दिन छोड़ देंगे। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको एक सेट टारगेट बनाना है, आपका सेट टाइम टेबल बनाना है जो कि आप हमेशा फॉलो कर सकें। सबसे पहले देखिए, आपको कम से कम जो भी कमज़ोर सब्जेक्ट पे जो है उस पर डेढ़ घंटे आपको देने हैं, कोई भी सब्जेक्ट कमज़ोर है। अब देखिए आप नंबर कैसे स्कोर पाए कर पाएंगे। मान लीजिए कि आप क्लास टेंथ में, क्लास टेंथ में कितने सब्जेक्ट हैं, छः सब्जेक्ट हैं। आपका हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, मैथ हो गया, उसके बाद क्या हो गया, सोशल साइंस हो गया, साइंस हो गया, उसके बाद संस्कृत हो गया, ठीक। तो साइंस, संस्कृत, आपका इतना सब्जेक्ट हो गया, छः सब्जेक्ट आपका हो गया। अगर मान लीजिए आप लोग टारगेट बना लीजिए कि मैं, मुझे तीन सब्जेक्ट में कम से कम, तीन सब्जेक्ट में कम से कम मेरे कितने नंबर लाने हैं, तीन सब्जेक्ट में कम से कम नब्बे परसेंट प्लस, नब्बे प्लस लाना है मुझे। मान लीजिए नब्बे प्लस लाना है तीन सब्जेक्ट में। मान लीजिए हिंदी ले लीजिए आप लोग, हिंदी में आपका लोग का नब्बे प्लस आ सकता है। अगर मान लीजिए कि साइंस है, साइंस में नब्बे प्लस आ सकता है अगर आपने अच्छे से पढ़ाई किया है तो। उसके बाद सोशल साइंस में नब्बे से प्लस आ जाता है बच्चों का। इन तीन सब्जेक्ट में आप टारगेट बना लीजिए नब्बे प्लस लाना है। अगर आपका किसी मान लीजिए कि किसी सब्जेक्ट में 95 आ गया, किसी सब्जेक्ट में 90 आ गया, किसी सब्जेक्ट में बानवे आ गया, ऐसे आ गया, इन तीनों सब्जेक्ट में थोड़ा थोड़ा नंबर कम रहेगा तो इससे कवर हो जाएगा आपका। कम से कम आपको बोर्ड एग्जाम में 85% प्लस लाना है ही लाना है, ठीक, इससे कम नहीं होना चाहिए। अगर आप इस चैनल के माध्यम से पढ़ाई करते हैं तो मैं आपको 100% का वादा देता हूं, आपका पचासी परसेंट प्लस से नीचे कभी नहीं आएगा। जो इस चैनल पे बताया जाता है केवल आप उसका फॉलो करते हैं तो ठीक। इसलिए इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा आप लोग। अगर आपको करने का मन होगा तो करिएगा, आप नहीं करने का मन होगा तो मत करिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे आप लोग तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट का वादा देता हूँ कि आपका पचासी परसेंट प्लस आएगा। हंड्रेड परसेंट मैं आपको बताता हूँ, हंड्रेड परसेंट। हाँ, जो आपको इस चैनल पे बताया जाएगा उसे फॉलो करेंगे तो आपका पचासी प्लस आएगा, नहीं तो नहीं आने वाला। ठीक, thank you.